आज इस वीडियो में मैं डिस्कशन कर रही हूँ आपके साथ आपकी बहुत इंपॉर्टेंट GSTR-3B की। स्क्रीन पे मैंने GSTR-3B को ओपन भी किया हुआ है। यहाँ पे जितनी भी टेबल्स हैं ये आप यूज़ करते हो अपनी सेल का डाटा एंटर करने के लिए और आईटीसी का डाटा एंटर करने के लिए। इस बार की GSTR-3B जो अक्टूबर की आपने नवंबर में भरनी है ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट 3B है आपकी पूरे साल की। सबसे पहले डिस्कशन कर रही हूँ आपके साथ 2B के बारे में। ये मैंने ओपन कर रखी है GSTR-2B। यहाँ पे दो तरह की टेबल्स होती हैं, आईटीसी अवेलेबल यानी जो आईटीसी आपके लिए अवेलेबल है, और आईटीसी नोट अवेलेबल जो 2B ने ही रिस्ट्रिक्ट कर दिया कि आपको इन्हें नहीं लेना है। ये आईटीसी नोट अवेलेबल में दो तरह के आईटीसी आपके ब्लॉक करे जाते हैं जो GSTR-2B की एडवाइजरी से हमें पता चलता है। पहला है ऐसे इनवॉइस या debit note for supply of goods और सर्विस और both where the recipient is not entitled to ITC as per the provision of subsection 4 of section 16। पहला कौन सा है आपका आईटीसी नोट अवेलेबल, जो सेक्शन 16(4 की कंडीशन की वजह से रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया है, यानी कि 30 नवंबर की जो टाइम लिमिट है आईटीसी के लिए वो आपकी अगर जा चुके उसके बाद सप्लायर ने अपनी GSTR 1 या 3B file करी है, टैक्स पे करा है गवर्नमेंट को, तो वो यहाँ पर आपके आईटीसी नोट अवेलेबल में रिफ्लेक्ट कर दिए जाते हैं क्योंकि वो आपको लेना अलाउड ही नहीं होते। और दूसरा होता है इनवॉइस और debit note where the supplier and place of supply are in the same state while recipient is in the another state. तो ये दो तरह के ही आईटीसी आपकी table ITC not available in GSTR-2B में रिपोर्ट किए जाते हैं। अब मैं आपको लेकर चल रही हूँ GSTR-3B की टेबल नंबर 4 पे। इस पे मैं क्लिक कर रही हूँ। ये है हमारी एलिजिबल आईटीसी की टेबल जिसके थ्रू आप इनपुट टैक्स क्रेडिट को क्लेम या रिवर्स कर। ये टेबल, टेबल नंबर 4 बड़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए भी और साथ ही गवर्नमेंट के लिए भी। सबसे ज़्यादा रिस्ट्रिक्शंस हमारे पास गवर्नमेंट ने लगा रखी है इनपुट टैक्स क्रेडिट पे। कितने सारे क्रेडिट तो ब्लॉक कर रखी हैं, कितनी सारी सेक्शन 16 की कंडीशंस हैं क्रेडिट को लेने के लिए। आपको याद दिलाना चाहूँगी, अभी लेटेस्ट ही गवर्नमेंट ने एक नया रूल इंसर्ट किया, रूल 37 कैपिटल ए। इस रूल को कैसे आप समझोगे मैं बताती हूँ। मान लीजिए आपने परचेज करी राम से, राम आपका सप्लायर है, राम से आपने परचेज करी in the month of April 2022, 1 lakh की आपने परचेज करी थी, इस पे 18,000 का GST था। आपको उसने प्रॉपर इनवॉइस दिया, ठीक है, इनवॉइस आपके पास आ गया, आपने इसका इनपुट टैक्स क्रेडिट ले लिया अपने 3B में क्योंकि उसने GSTR 1 file कर दी थी। जैसे उसने GSTR 1 file करी, आपके 2B में रिफ्लेक्ट होने की वजह से 3B के थ्रू आपने ये इनपुट टैक्स क्रेडिट क्लेम कर लिया। अब यहाँ पे आपके 2B में आ गया था क्योंकि GSTR 1 तो फाइल कर दी थी राम ने, बट अगर मैं कहूँ कि राम ने GSTR-3B file नहीं करी, और गवर्नमेंट को टैक्स पे नहीं करा ये वाला। तो गवर्नमेंट ने इसके लिए अनाउंस किया है रूल 37 कैपिटल ए। यहाँ पे आपको एक टाइम लिमिट दी है, पहले सप्लायर को दी है कि 30 सितंबर तक, नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर के 30 सितंबर तक, यानी ये अप्रैल 2022 है, 2022-23 फाइनेंशियल, इस फाइनेंशियल ईयर के नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में 30 सितंबर तक, यानी 30 सितंबर 2023 तक राम को ये टैक्स पे करना था। मान लो 30 सितंबर तक भी राम ने ये टैक्स पे नहीं करा, थ्री बी फाइल नहीं करी, तो अब आपको क्या करना है, आपको नवंबर थर्टीएथ तक, 30 नवंबर तक ये 18,000 का जो आईटीसी आपने लिया था ये रिवर्स करना है। इस केस में आपसे अभी 30 नवंबर तक कोई इंटरेस्ट नहीं लिया जाएगा। यानी अगर आप चाहोगे कि 18,000 का ये आईटीसी अब मैं रिवर्स कर देता हूँ, क्यों मुझे फ्यूचर की प्रॉब्लम्स में पड़ना, तो आपको अभी कोई इंटरेस्ट नहीं देना अगर आप इसे 30 नवंबर तक रिवर्स करोगे। पर अगर 30 नवंबर के बाद करोगे तो आपको इस पर 18% इंटरेस्ट भी पे करना पड़ेगा रिवर्सल के लिए। जी हाँ, चाहे आप इसे कहो कि बहुत ही हार्श रूल है, कुछ भी आप इसे कहो, बट ये रूल अब एक्टिव है, आपको इसके अकॉर्डिंग एक्शन लेना है। अब मैं आपको फिर से पोर्टल की तरफ लेकर चल रही हूँ। अब मैं आपको फिर से ले आई हूँ टेबल नंबर 4 पे। तो ऐसा जो भी रिवर्सल करोगे ना आप, तो आप उसको डालना फोर बी टू में, ठीक है, टेबल नंबर फोर बी टू में। बट अभी तक क्या था कि मुझे लग रहा था, पर्सनली मुझे लगा था कि G S T R two B की जो I T C note available की टेबल है, शायद ऐसे I T C यहाँ पर रिपोर्ट हो जाएं ताकि हमें पता चल सके हमें कौन सा I T C reverse करना है। पर अभी टू बी में ऐसा नहीं आ रहा है। अगर आपके टू बी में ऐसा आ रहा है तो आप देख लेना। आपको इसके लिए ना पहले रिकन्सिलेशन करने पड़ेंगे और साथ ही जो आपका सप्लायर है उनको सर्च टैक्स पेयर में जाके GST नंबर से आप सर्च कर लो। यहाँ पे ऑप्शन होती है ना सर्च टैक्स पेयर की, यहाँ पे एंटर करो उनका GST नंबर और सर्च पे क्लिक करो। सर्च पे क्लिक करते ही ना आपको यहाँ पे देखेंगे शो फाइलिंग टेबल और शो रिटर्न फाइलिंग फ्रिक्वेंसी। ये तो फ्रिक्वेंसी आ गई और शो फाइलिंग टेबल से आपको पता चल जाएगा कि इसने कौन कौन सी अपनी रिटर्न भरी है। जैसे फाइलिंग ऑफ थ्री बी लिखा आ रहा है, फाइल्ड है इनकी पूरी आपको दिख गई है। फाइलिंग ऑफ GST 1 का स्टेटस आपको दिख गया, GST 9 का स्टेटस दिख गया। तो इससे आपको पता चल सकता है एक आ, कि आपका कोई सप्लायर है उसने गवर्नमेंट को टैक्स पे करा है या नहीं। तो ये वर्किंग आपको अभी करनी पड़ेगी क्योंकि टू बी में पता नहीं अभी भी ये रिफ्लेक्ट होने लगा है या नहीं, वैसे यहाँ पर आ जाना चाहिए था। तो अपना GST 2B इस बार पहले ज़रूर चेक कर लेना आईटीसी नोट अवेलेबल को, और आपने अपने रिकन्सिलेशन तो करने ही हैं। हमारे web page C A Guru ji classes dot com पे रिकन्सिलेशन के भी कोर्स एक्टिव हैं, तो अगर आपको रिकन्सिलेशन में दिक्कत आती है तो आप रिकन्सिलेशन के ये courses ले सकते हो। इससे आपको रिकन्सिलेशन में बेनिफिट मिलेगा, ईजिली आप रिकन्सिलेशन कर पाओगे। ये था पहला काम जो GSTR-3B के साथ आपको करना है कि रूल 37 कैपिटल ए के लिए चेकिंग करनी है कि क्या आपके सप्लायर ने थ्री बी भर के गवर्नमेंट को टैक्स पे करा है या नहीं। आपके साथ बहुत सारे सप्लायर्स जुड़े होंगे, अब आप कहोगे इतनी सारी वर्किंग कैसे करें, तो आइडिया लग जाता है कौन सा हमारा सप्लायर जेन्युइन है जिनसे आप बहुत पहले से काम करते आ रहे हो, उनको आप मान सकते हो कि वो आपके जेन्युइन सप्लायर है। किसी नए सप्लायर से आप जुड़े हो तो आप थोड़ा सा चेकिंग ज़रूर करें, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। वैसे GSTR-2B में अगर ये रिफ्लेक्ट हो जाता तो ये ज़्यादा अच्छा रहता। नाउ आपकी GSTR-3B की सारी टेबल्स इस बार बड़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपने फाइनेंशियल ईयर 22-23 में कोई भी गलती कर दी थी और रिकॉन्सिलेशन के टाइम पे आपको वो गलतियां मिली हैं, तो अब आपने जो ये अक्टूबर की रिटर्न भरनी है नवंबर में, जिसकी लास्ट डेट है 20 नवंबर, दिवाली तब तक जा चुकी होगी, अपना काम प्रॉपर तरीके से करना, हरी में मत करना, क्योंकि ये 3B बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो कोई भी गलती हुई है फाइनेंशियल ईयर 22-23 की, आप, आप 3B में इसे ठीक कर लीजिए। पहली टेबल है आपकी 3.1 tax on outward and reverse charge inward supply. तो कोई भी सेल की आपकी गलती हुई है पिछले फाइनेंशियल ईयर 2022-23 में सेल कम दिखा दी या ज़्यादा दिखा दी, आप वो एडजस्टमेंट अपनी 3.1 नंबर टेबल में कर सकते हो। इस महीने की जो सेल है उसमें से कम या ज़्यादा करके अकॉर्डिंगली टैक्स की एडजस्टमेंट करके यहाँ पे करेक्शन कर सकते हो। ये सेक्शन 9.5 की सप्लाईज के लिए टेबल है 3.1.1। ये इंटर स्टेट सप्लाईज के लिए हमारी टेबल है, reporting table. Eligible ITC input tax credit का भी अगर आपको कोई 22-23 का आपका क्रेडिट रह गया है तो आप उसे अवेल कर लो, क्योंकि ये आपके पास आखिरी मौका है। इसके बाद आप फाइनेंशियल ईयर 22-23 का आईटीसी बिल्कुल भी अवेल नहीं कर पाओगे। रिवर्स तो आप कर देना बाद में भी, कोई दिक्कत नहीं है, डीआरसी के थ्रू इंटरेस्ट के साथ पे कर सकते हो। आईटीसी टैक्स कम पे कर दिया, ज़्यादा पे लेने के लिए गवर्नमेंट हमेशा तैयार बैठी है। एनी टाइम आप डीआरसी 03 से गवर्नमेंट को पैसा दे सकते हो, पर जो आपका इनपुट टैक्स क्रेडिट है ना, जो आपके लिए एलिजिबल है, जो आप ले सकते हो, जिससे आपका टैक्स बचता है, अगर वो आपने क्लेम नहीं करा इस 3B तक, तो वो आपका लैप्स हो जाएगा, उसे आप ले ही नहीं पाओगे। और एक चीज़ और आपको बताना चाहूँगी, जो मैंने यहाँ पे रूल 37 ए आपके साथ डिस्कस करा, जिसमें सप्लायर ने अगर अपनी रिटर्न फाइल करके टैक्स गवर्नमेंट को 30 सितंबर तक पे नहीं करा तो रिसिपेंट को अपना आईटीसी रिवर्स करना है 30 नवंबर तक। इसमें एक और क्लोज है कि अगर बाद में, मान लो बाद में राम इसमें दिसंबर 2023 में गवर्नमेंट को टैक्स पे कर दे, तो फिर आप भी दोबारा रिक्लेम करने के लिए आईटीसी को एलिजिबल हो जाओगे, और इसके लिए कोई जो है आपकी टाइम लिमिट नहीं है। इस क्रेडिट को रिक्लेम करने के लिए टाइम पीरियड सेक्शन 16(4 का नहीं देखा जाएगा, क्योंकि सप्लायर ने जब टैक्स पे करा आप फिर से उसे रिक्लेम करने के लिए एलिजिबल हो जाओगे। इसका आपने ध्यान रखना। इसीलिए हमने उसे ना, इसीलिए हमने इस क्रेडिट को कहाँ डाला, टेबल 4B के 2 पार्ट में। यहाँ पे ये जो 4B2 table है, इसमें आप ऐसा आईटीसी डालते हो जिसे आप फ्यूचर में रिक्लेम कर सकते हो, ठीक है। और आप जब रिक्लेम करोगे तो उसको यहाँ भी रिपोर्ट कर देना, तो आपका जो नया लेजर आया आईटीसी रिवर्सल का, उसमें भी इसकी रिपोर्टिंग चली जाएगी।
क्लियर हो गया आपको। साथ ही आपने कोई एग्जाम या नील रिलेटेड सप्लाई में गलती करी है वो भी आप यहाँ से ठीक कर सकते हो। तो आपकी G S T R three B और साथ ही G S T R one B बड़ी इंपॉर्टेंट है इस बार की। जी एस टी आर वन की भी कोई भी करेक्शन आप कर सकते हो, फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस की अभी अवेलेबल है। कोई GST नंबर में गलती हो गई, बी टू बी को बी टू सी में दिखा दिया, बी टू सी को बी टू बी में दिखा दिया, invoice number, date, taxable value, tax, कोई भी गलती हुई है पिछले फाइनेंशियल ईयर के डेटा की वो आप अभी करेक्ट कर सकते हो। इसके बाद फिर आपके पास ऑप्शन बचेगी आपकी G S T R nine and nine C की, जिसकी लास्ट डेट है इकतीस दिसंबर। इसका पूरा कोर्स हमारे वेब पेज पर अवेलेबल है, लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। आप इजीली रिकंसिलेशन का कोर्स भी बाय कर सकते हैं, नाइन नाइन सी का कोर्स भी बाय कर सकते हैं। चाहे आप कोर्स लें या ना लें, that is up to you, but गलतियां ना करें। कोई गलती हो भी गई है फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस की गलतियों को तो एटलीस्ट ज़्यादा फोकस करके इस बार ठीक कर लो। वैसे तो आप पास्ट मंथ्स की गलतियां भी ठीक कर सकते हो आगे की थ्री बी में, पर फाइनेंशियल ईयर बाईस तेईस पे ज़्यादा फोकस कर लो अभी और उनकी गलतियों को ठीक कर लो। तो ये इंपॉर्टेंट वीडियो आपने तो देख ही ली है, समझ ली है, आप और भी पर्सन्स के साथ शेयर।
वीडियो से ज़रूर कर दें।
अगर आपने कुछ सीखा है, कुछ आपको हेल्प मिली है, तो वीडियो के नीचे है सब्सक्राइब बटन, इस पर आप क्लिक कर लीजिए। ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है, बट इससे हमारी बहुत हेल्प हो जाती है। और आपके साथ जो मैंने आर्टिकल डिस्कस करा है उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में है, आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। आप हमारे वेब पेज पर आइए, tax updates dot C A Guru ji classes dot com. यहाँ पे हमारे बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स एक्टिव रहते हैं, आप इनको शेयर भी कर सकते हो अदर पर्सन्स के साथ। यहाँ पे ऑप्शंस हैं, चाहे वो आपका फेसबुक है, ट्विटर है, टेलीग्राम है, इंस्टाग्राम है, कहीं भी आप इजीली शेयर कर सकते हो। और हम भी अदर सोशल मीडियाज़ पे एक्टिव हैं, जैसे कि YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter, WhatsApp channel. तो आप हमारे साथ कनेक्ट हो जाएं ताकि आप कोई भी इंपॉर्टेंट अपडेट मिस ना करें। साथ ही अगर आप courses में इंटरेस्टेड हैं, एडवांस लर्निंग आप करना चाहते हैं, तो हमारे वेबसाइट को विजिट करें C A Guru ji classes dot com. Please ध्यान रखें, यही हमारा वेब पेज है C A Guru ji classes dot com. किसी भी फ्रॉड वेबसाइट पे आपको नहीं जाना है। आपको यहाँ पर लिंक मिलेगा courses का। Courses सेक्शन में आप देख सकते हैं हमारे courses एक्टिव हैं, जैसे trademark, company registration, TDS and TCS, GST, income tax, ITR and automation of balance sheet, accounting. GST nine nine से आपको लिमिटेड वैलिडिटी courses में मिलेगा। तो हमारे courses दो तरह के, life time validity and limited validity. तो जिसमें भी आप इंटरेस्टेड हैं कोर्स में, उस पर क्लिक करिए, उसके करिकुलम को ध्यान से पढ़िए कि क्या-क्या उसमें कवरेज है, क्या ये आपका पर्पस सॉल्व कर रहा है। अगर आपको लगे येस आपका पर्पस इससे सॉल्व हो रहा है, तो आप इसे ऐड टू कार्ट करिए और आप यहाँ पर हमारे courses में एनरोल हो जाएंगे। तो यहाँ आपको courses तो दिख ही रहे हैं, साथ ही हमने बहुत सारे कॉम्बो भी बना रखे हैं, क्योंकि बहुत सारे पर्सन ये सोचते हैं एक ही कोर्स लेके मेरा बेनिफिट मुझे नहीं होगा, क्योंकि मैंने तो अपनी कंसल्टेंसी स्टार्ट करनी है, तो मैं एक से ज़्यादा कोर्स लेना चाहता हूँ। तो कॉम्बो बना दिए गए हैं ताकि आपको उस पर थोड़ा सा एक्स्ट्रा डिस्काउंट ऑफर हो सके। तो आप जो भी कॉम्बो आपको अच्छा लगे, यहाँ पे नौ तरह के कॉम्बो है, आप उनमें एनरोल कर सकते हैं।
और अब आप कुछ पर्सन कहते हैं कि यहाँ तो ये कोर्स की बात करते रहते हैं। देखिए कोर्सेज आजकल जो ऑनलाइन कोर्सेज अवेलेबल है ना, इनका बेनिफिट ये होता है कि एक तो आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे आप बहुत ही लिमिटेड टाइम के अंदर सीख सकते हो और फिर सीख के अपनी अर्निंग स्टार्ट कर सकते हो। जितना जल्दी सीखोगे उतना जल्दी अर्निंग स्टार्ट कर दोगे। इसीलिए ये ऑनलाइन कोर्सेज आपके हेल्प के लिए ही प्रोवाइड करे जाते हैं और इनमें प्राइसिंग इसीलिए रखी जाती है क्योंकि ऑनलाइन कोर्सेज प्रोवाइड करने में आपके लिए हमारे को सर्वर की कॉस्ट और भी बहुत सारी कॉस्ट बियर करनी पड़ती है। तो फ्री में पूरा स्ट्रक्चर कोर्स देना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं होता और बहुत ही मिनिमम प्राइस पे ऑलरेडी आपको ये कोर्सेज अवेलेबल कराए जाते हैं। आप इनसे बेनिफिट लीजिए। आप अगर इसकी कॉस्ट देखेंगे ना तो इतना कॉस्ट तो आप शायद ट्रेवलिंग पे लगा देंगे, इतना पैसा तो अगर आप ऑफलाइन लेने जाएंगे कहीं से क्लास। तो इनका बेनिफिट लीजिए, अपनी स्किल्स को इम्प्रूव करिए, जितना लर्न करेंगे उतनी ही जल्दी अर्न करेंगे। किसी ने सही कहा है, best investment is to invest in yourself. जब तक अपने ऊपर काम नहीं करोगे तब तक आप लाइफ में ग्रो नहीं कर पाओगे। तो आपके बेनिफिट के लिए ही हमारी वेबसाइट पे ये सभी कोर्सेज अवेलेबल हैं। यहाँ हमारे वेब पेज पर एफ ए क्यू भी अवेलेबल है, कोई भी आपको क्वेरी आ रही है कोर्स रिलेटेड यहाँ पे दिए है। अदरवाइज आपके पास एक कॉन्टैक्ट अस की ऑप्शन है, यहाँ पे हमारी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर अवेलेबल है। आप व्हाट्सअप पे भी हमारे साथ बात कर सकते हो, मोबाइल पे भी कॉल पे बात कर सकते हो टीम के साथ। और हाँ, यहीं से हमारा जो Tax updates का को पेज है जहाँ से आपको डेली हमारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल मिल सकते हैं वो भी अवेलेबल है। और ca guruji classes dot com को आप चाहे तो अपने कंप्यूटर से एक्सेस करिए या फिर इसकी एंड्रॉयड ऐप भी अवेलेबल है अपने मोबाइल में, एंड्रॉयड ऐप इसकी डाउनलोड कर ले, CA Guru ji classes. Thank you so much for watching.